हेलो नमस्कार, मैं डी के पटेल आप सभी का स्वागत करता हूं hari competition academy के इस ऑनलाइन वीडियो प्लेटफॉर्म में। आज की इस वीडियो में सहकारिता भर्ती परीक्षा से जो कंप्यूटर सब्जेक्ट में आपके क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है, उसके संभावित मॉडल आंसर के बारे में यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं और इन प्रश्नों को हम लोग हल करने का प्रयास करेंगे। मेरे द्वारा आप लोगों को एक संभावित मॉडल आंसर दिया जाएगा, उसके अनुसार से आप लोग अपने आंसर को मिला सकते हो। साथ ही साथ इन सभी प्रश्नों के ऊपर हम लोग व्याख्या को देखने वाले हैं और अधिकतर क्वेश्चन आपके हमारे बुक से आए हुए थे जी, ठीक है। तो बुक में आपको क्या देखना है, बुक में आप लोगों को देखना है एचआर पब्लिकेशन की कंप्यूटर विशिष्ट परिचय, ये पार्ट वन है, ठीक है, और इसी का पार्ट टू है आपका वस्तुनिष्ठ पैटर्न में, ठीक है। इन दोनों बुक को जब आप लोग पढ़ लेते हो या आप अगर इसको आप लोग अच्छे से अध्ययन कर रहे हैं तो आपका कंप्यूटर से अधिक से अधिक क्वेश्चन आप लोगों के बनेंगे, ठीक है, एग्जाम में। और ये जो आपका सहकारिता भर्ती एग्जाम था, इसका लेवल आपके आने वाले जो आगामी एग्जाम है हॉस्टल वार्डन का पैटर्न है, ठीक है, मैं तो ये कहूंगा कि हॉस्टल वार्डन का जो लेवल रहने वाला है इससे भी थोड़ा अधिक होने वाला है, ठीक है। क्लास में भी मैं आप लोगों को उस लेवल का तैयारी कराया हूँ, तो इस बुक को आप लोग पढ़िए, ठीक है। यहाँ से आप लोगों के क्वेश्चन अधिक से अधिक बनेंगे और, और इस वीडियो से आप लोगों को ये अंदाजा लग जाएगा या एक आइडिया हो जाएगा कि आगामी जो आपका एग्जाम आने वाला है हॉस्टल वार्डन, जिसमें आपके कंप्यूटर से 50 क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है, तो उसका लेवल क्या रहेगा। अभी तीन चार एग्जाम आपके इस वर्ष हुए हैं, ठीक है, उसमें कंप्यूटर का लेवल एकदम इजी लेवल का था, लेकिन ये जो आपका सहकारिता भर्ती परीक्षा है, अगर इसका हम लोग देखें लेवल देखें तो ये आपका मिड लेवल का क्वेश्चन था, ठीक है। कौन से लेवल का? मिड लेवल का क्वेश्चन था। तो क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन आपके तीन पैटर्न के होते हैं। एक होता है आपका बेसिक कॉन्सेप्ट को क्लियर करने वाले, ठीक है, मतलब आपका एक बेसिक लेवल का रहेगा, एक दूसरा जो रहेगा दूसरा टाइप आपका मिड लेवल का रहेगा और तीसरा टाइप आपका रहेगा एडवांस लेवल का, ठीक है। तो उस टाइप की आपको तैयारी करके रखनी है और उसके लिए आप लोगों को इन दोनों बुक को अच्छे से अध्ययन करना है, ठीक है। ये आपका विशिष्ट परिचय है, इसमें आप लोगों को थ्योरी मिल जाएगा और इसमें आप लोगों को एमसीक्यू क्वेश्चन मिलेंगे, जो प्रीवियस ईयर के एग्जाम है उन सभी क्वेश्चन का यहाँ पे समावेश किया गया है, ठीक है। और साथ ही साथ आपको अतिरिक्त जो एमसीक्यू पैटर्न है, जैसे एग्जाम में आप लोगों को पूछा जाता है, उसी टाइप के क्वेश्चन भी आप लोगों को प्रैक्टिस सेट के तौर पे इस बुक में आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको परचेस करने के लिए आप लोग जो नीचे आप लोगों को नंबर मिलेगा उसमें आप लोग कॉल करके इसके बारे में और अधिक जानकारी ले सकते हैं, या तो अपने नज़दीकी बुक डिपो में भी ये आप लोगों को मिल जाएगा। आप लोगों को ध्यान ये रखना है कि ये कौन सा संस्करण है आपका, तो लेटेस्ट आपका ग्यारहवां संस्करण है, ठीक है। कौन सा संस्करण है आपका? ग्यारहवां संस्करण है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं।
यहाँ से हम लोग कंप्यूटर वाले सेक्शन के बारे में बात करेंगे और अपना पहला क्वेश्चन यहाँ से देखेंगे, क्वेश्चन नंबर छियासी, मल्टीमीडिया संलेखन उपकरण का उद्देश्य है। ये जो क्वेश्चन था, अगर आपने इस, ठीक है, टॉपिक को पढ़ा है या नहीं पढ़ा है, फिर भी ये क्वेश्चन आप लोगों से बन जाने थे, ठीक है। तो यहाँ से जब आप चारों ऑप्शन को देखोगे मल्टीमीडिया फ़ाइल चलाने के लिए, तो ये ऑप्शन आप लोगों को थोड़ा सा गलत लगेगा, ठीक है। उसके बाद अगर बी वाले ऑप्शन को पढ़ते हैं मल्टीमीडिया सामग्री बनाने के लिए, इसको आप लोग छोड़ दीजिए, ठीक है। मल्टीमीडिया फाइलों को संग्रहित करने के लिए ये भी ऑप्शन आप लोगों को एक प्रकार से गलत ही लगेगा। और मल्टीमीडिया फ़ाइल को संपीड़ित करने संपीड़ित करने का आशय है कंप्रेस करने के लिए, तो ये ऑप्शन भी आप लोगों को थोड़ा सा हल्का लगेगा, ठीक है। तो उस हिसाब से इसका आंसर हम लोग देखेंगे तो ये जो आपका हो जाएगा मल्टीमीडिया सामग्री बनाने के लिए जो संलेखन उपकरण है, ऑथरिंग सिस्टम टूल है, ठीक है, इसका उपयोग जो मल्टीमीडिया आपकी सामग्री है, जैसे आपका क्या क्या हो जाएगा, आपका टेक्स्ट हो गया, इमेज हो गया, आपका वीडियो हो गया, आपका ऑडियो हो गया, एनिमेशन हो गया, इनको बनाने के लिए, इनको संपादित करने के लिए, इनका प्रबंधन करने के लिए हम लोग कौन सा टूल यूज़ करते हैं, तो संलेखन उपकरण या इसे हम लोग बोलते हैं ऑथरिंग सिस्टम टूल, ठीक है। तो मल्टीमीडिया आपके बनाने के लिए किसका उपयोग करेंगे हम लोग, संलेखन उपकरण यानी कि ऑथरिंग टूल का उपयोग करेंगे। अगर इसके एग्जाम्पल के बारे में बात करें तो इसमें आपके बहुत सारे ऐप, बहुत सारे एप्लीकेशन आते हैं, जैसे आपका मैक्रोमीडिया फ्लैश हो गया, फिर उसके बाद अथरवेयर, फिर उसके बाद कवेस्ट, और उसके बाद क्या हो जाएगा, एडोब डायरेक्टर हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों को ये जो पहला क्वेश्चन है इसका आंसर क्या होना चाहिए आपका, ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, ईमेल शब्दावली में बीसीसी का क्या अर्थ है। तो यहाँ पे ऑप्शन है blind carbon copy, bold carbon copy, broadcast copy control, basic contact copy. इसको मैंने क्लास में बताया है और आप लोगों को बुक में भी मिल जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, ब्लाइंड कार्बन कॉपी, ठीक है। एक होता है ईमेल में आप लोगों का, एक होता है आपका सीसी और एक होता है आपका बीसीसी, ठीक है। सीसी क्या है आपका, कार्बन कॉपी है, और बीसीसी क्या है आपका, ब्लाइंड कार्बन कॉपी। दोनों में डिफरेंस क्या होता है, तो जब आप सीसी का उपयोग करते हैं, ठीक है, जैसे आप लोग क्या करते हो, अगर आप लोगों को एक ही मेल को एक से अधिक व्यक्तियों को भेजना है, ठीक है, जैसे मैं कोई मेल लिख रहा हूं, मैंने कोई मेल लिखा और मैं इसको चार लोगों को भेज रहा हूं, ठीक है, मैं यहाँ पे इनको चार लोगों को भेज रहा हूं और मैंने यहाँ पे कैप्शन में क्या यूज किया है, सीसी यूज किया है, यानी कि कार्बन कॉपी यूज किया है। तो इस एक वाले व्यक्ति को क्या पता चल जाएगा कि यह जो मैसेज आया है यह किन किन लोगों को भेजा गया है, ठीक है, या कितने लोगों को भेजा गया है। तो ये कौन से ऑप्शन में होगा आपके, सीसी में होगा। अगर वहीं पे मैं ये कर दूं कि ये वाले को, अगर आपके जो यूजर नंबर एक है इसको पता नहीं चलना चाहिए कि यह मैसेज किन किन लोगों को गया है, या फिर आपके यूजर नंबर टू को पता नहीं चलना चाहिए, या तो यूजर नंबर थ्री को पता नहीं चलना चाहिए, ठीक है। तो अगर इस प्रकार मैं करना चाहूँ तो इसके लिए मैं कौन सा ऑप्शन यूज करूंगा आपका, बीसीसी यानी कि ब्लाइंड कार्बन कॉपी, इसीलिए इसका नाम क्या है जी, ब्लाइंड कार्बन कॉपी है, ठीक है। तो इसको एक बार पढ़ लेते हैं व्याख्या को। बीसीसी का पूरा नाम है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। सीसी और बीसीसी दोनों में अंतर इतना है कि जब किसी ईमेल को एक से अधिक व्यक्तियों को भेजा जाता है तो बीसीसी में प्राप्तकर्ता को यह पता नहीं चलता कि यह मेल किस किस को भेजा गया है, ठीक है? जबकि सीसी में उसको पता चल जाता है कि यह ईमेल किस किस को आपका भेजा गया है। यह आपके जो हमारे बुक है, ठीक है, ईमेल वाले सेक्शन में जो इंटरनेट वाला चैप्टर है उसमें आप लोगों को मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोगों को ईमेल के जो जो भाग है, ठीक है, उनके बारे में यहाँ से दिया गया है। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हो ब्लाइंड कार्बन कॉपी यहाँ पे बीसीसी दिया हुआ है। सीसी और बीसीसी में यह अंतर यह है कि प्राप्तकर्ता को यह पता नहीं चलता कि यह किस किस को भेजा गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, नियमित एंटीवायरस सॉफ्टवेयर का अपडेट का उद्देश्य क्या है। तो आपका जो एंटीवायरस होता है क्या करता है, ये आपके सिस्टम में जो वायरस रहते हैं उनको ढूँढने का काम करता है और हटाने का काम करता है, ठीक है, उनको ढूंढ कर हटाने का काम करता है। लेकिन एंटीवायरस की एक कमी ये रहती है, यह उन्हीं आपके प्रोग्रामों या वायरस को ढूंढ सकता है जिसके लिए इसमें कोड डाला गया है, ठीक है। तो इसके लिए आपको जो नए आपके नए प्रकार के वायरस हैं अगर उनको ढूंढना है तो इसमें यह क्या होता है, आपका असक्षम रहता है। कौन? आपका एंटीवायरस। तो इसके लिए क्या उपाय है, इसके लिए आपका इसको समय समय पे क्या करना रहता है, अपडेट करना रहता है। किसको? आपके एंटीवायरस को। तो यदि हम लोग नियमित एंटीवायरस सॉफ्टवेयर को अपडेट करेंगे तो यहाँ से हम लोग क्या होगा, यहाँ से ऑप्शन को एक बार देख लेते हैं। वे कंप्यूटर के हार्डवेयर प्रदर्शन में सुधार करते हैं, ठीक है, वे इंटरनेट कनेक्शन की गति को बढ़ा देते हैं, वे सॉफ्टवेयर के लिए नई सुविधाएँ प्रदान करते हैं, ठीक है। एक प्रकार से ये ऑप्शन तो आपको ठीक ही लगेगा। और अगला ऑप्शन हम लोग पढ़ते हैं, वे सुनिश्चित करते हैं कि एंटीवायरस नवीनतम खतरों का पता लगा सके, ठीक है। तो ये हम लोग का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। वे सुनिश्चित करते हैं कि एंटीवायरस नवीनतम खतरे यानी कि जो नए प्रकार के वायरस आपके सिस्टम में आए हैं उनका पता लगाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसको अपडेट करते हैं। किसको? आपके एंटीवायरस को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। यह क्या करता है, एंटीवायरस नवीनतम खतरे पता लगाता है। यह आपके कंप्यूटर के हार्डवेयर के प्रदर्शन में सुधार नहीं करता, बल्कि यह आपके सॉफ्टवेयर के प्रदर्शन में क्या करता है, सुधार करता है। मतलब जो आपका एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है उसके प्रदर्शन में ये सुधार करेगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग व्याख्या देख सकते हैं और ये हमारे बुक में भी दिया गया है। अगर आप ये लाइन है जो इसको पढ़ेंगे, ठीक है, तो आप लोगों को पता चल जाएगा। यहाँ पे आप लोगों का दिया हुआ है एंटीवायरस सॉफ्टवेयर में कमी यह है कि उन्हीं वायरस को सर्च करता है जिसके बारे में उसे पहले से जानकारी है, नए को सर्च करने के लिए एंटीवायरस सक्षम नहीं होता, ठीक है। उसके बाद ये वाले लाइन को आप पढ़ोगे, जब सिस्टम में नया वायरस आ जाता है उसे वायरस की एक कॉपी एंटीवायरस सिस्टम अपने सर्वर को भेजता है, जहाँ पर प्रोग्रामर उन वायरस को खत्म करने के लिए कोड ऑफ़ प्रोग्राम लिखते हैं, ठीक है। और अगले अपडेट में नए वायरस के खत्म करने का, करने के लिए क्या करते हैं, कोड यूज़र को सिस्टम में प्राप्त हो जाता है, ठीक है। मतलब जब आप नए अपडेट करोगे तो उसमें जो नया वायरस आया है उसको हटाने के लिए आप लोगों को कोड मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आपका सॉफ्टवेयर अपडेट था किसके बारे में, आपके एंटीवायरस के बारे में। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, वर्तनी जाँच के लिए किस फ़ंक्शन कुंजी का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके कुछ फ़ंक्शन की दिए गए हैं, इसको मैंने क्लास में बताया है, ठीक है। जो शॉर्टकट है आपके F1 से लेकर के आपके F12, total कितने आपके फ़ंक्शन की हैं, तो टोटल 12 फ़ंक्शन की है, ठीक है। इन फ़ंक्शन फ़ंक्शन की से आपके शॉर्ट क्वेश्चन बहुत ज्यादा बनते हैं, इसको आप लोगों को निश्चित तौर पे ए से मतलब वन से लेकर के आपके ट्वेल्व तक आप लोगों को देख लेना है, ठीक है। प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया भी है, कीबोर्ड वाले वीडियो में आप लोगों को मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग इसको कहानी की तरह याद रख सकते हो। उसके बाद जो ऑप्शन के हिसाब से हम लोग देखें तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एफ सेवन। एफ सेवन में हम लोग क्या करते हैं, स्पेलिंग और ग्रामर को चेक करते हैं। एक बार एफ सिक्स, एफ एट और एफ फाइव को भी देख लेते हैं। तो एफ फाइव ये तो आप लोगों को पता ही होगा रिफ्रेश करने के लिए। एफ सिक्स का क्या यूज है, तो जो कर्जर रहता है उसको हम लोग कहाँ पे ले जाते हैं, एड्रेस बार में ले जाने के लिए हम लोग कौन सा यूज करते हैं, एफ सिक्स, ठीक है। और एफ एट ये आपके रीबूट करता है, सिस्टम को क्या करता है, रीबूट करने का काम करता है। मतलब कहने का आशय है विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम में इसको सेव मोड में ऑन ऑफ करने के लिए हम लोग किसका उपयोग करते हैं, एफ एट का उपयोग करते हैं, ठीक है। तो इसको भी आप लोगों को देख लेना है, ये भी हमारे बुक में आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। दो तीन जगह आप लोगों को मिल जाएगा, क्योंकि आपके जो फ़ंक्शन की हैं ये अलग-अलग एप्लीकेशन में अलग-अलग काम करते हैं, सभी के लिए आपका जो शॉर्टकट है उसको दिया गया है। तो जो जनरल आपका यूज होता है F seven M S office में स्पेलिंग और ग्रामर चेक करने के लिए यूज होता है, ठीक है। ये आप लोगों को कीबोर्ड वाले चैप्टर में भी मिलेगा, आप लोगों को एम एस ऑफ़िस वाले चैप्टर में भी मिल जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं U R L, H T T P, W W, science tech easy में एक प्रोटोकॉल है। यहाँ पे प्रोटोकॉल की बात की गई है, तो जो यू आर एल होते हैं ये आपके कई भागों में डिवाइड रहते हैं। जैसे आपका ये वाला जो सेक्शन है ये क्या कहलाएगा, प्रोटोकॉल कहलाएगा। ये जो सेक्शन है ये सेपरेटर कहलाएगा, और ये जो सेक्शन है ये क्या कहलाएगा आपका, तो ये होस्ट नेम कहलाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग देखेंगे जो पूछा गया आपका, क्या पूछा गया, प्रोटोकॉल। कौन सा प्रोटोकॉल है ये, एच टी टी पी एस कहने का है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है, जो कि आपके सिक्योर फॉर्म में रहता है, ठीक है। इसका पूरा नाम क्या हो जाएगा, hyper text transfer protocol, hyper text transfer protocol secure, ठीक है, ये क्या है एक, क्या है एक ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, यह हमारे बुक में आप लोगों को मिलेगा, यहाँ से इंटरनेट वाले चैप्टर में आप लोगों को मिलेगा। ठीक है, जो यूआरएल वाले सेक्शन में यहाँ पे बताया गया है, जिस हिसाब से बताया गया है उसी हिसाब से क्वेश्चन पूछा गया है। एचटीटीपी के बारे में पूछा गया है, यह ट्रांसफर प्रोटोकॉल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेजर प्रिंटर कागज पर चित्र और पार्ट बनाने के लिए किस प्रकार की सामग्री का उपयोग करते हैं? कई बार मैंने बताया है जो लेजर प्रिंटर है और जो इंकजेट प्रिंटर है, दोनों आपके किस श्रेणी में आते हैं? तो आपके नॉन इंपैक्ट वाले श्रेणी में आता है। किसमें? आपके नॉन इंपैक्ट प्रिंटर की श्रेणी में आते हैं। नॉन इंपैक्ट प्रिंटर कहने का आशय क्या है? हम लोग प्रिंटर को उसके प्रिंटिंग करने के आधार पर डिवाइड करें तो ये दो प्रकार के प्रिंटर होते हैं, एक होता है आपका इंपैक्ट प्रिंटर और एक होता है आपका नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। ठीक है, इंपैक्ट प्रिंटर कहने का आशय क्या हो जाएगा आपका? दबाव या प्रहार के माध्यम से क्या करना, प्रिंटिंग करना। ठीक है, मतलब कहने का आशय है कि आपके जो प्रिंटिंग हेड है ये कागज से क्या होगा, टकराएगा। ठीक है, जो प्रिंटिंग हेड है ये कागज यानी कि रिबन से टकराएगा और क्या करेगा, प्रिंट करेगा। ठीक है, जैसे मैं आप लोगों को एक ऑप्शन दूं कि आपको क्या करना है, एक दीवार को पेंट करना है। अब आपके पास दो ऑप्शन है, ठीक है, आप दोनों तरीके से क्या कर सकते हो, दीवार को पेंट कर सकते हो। एक तो आप लोग क्या करोगे, ब्रश पकड़ोगे और उसको क्या करोगे, दीवार से क्या कर दोगे, पेंट कर दोगे। ठीक है, तो इस स्थिति में क्या हो रहा है आपका जो ब्रश है ये क्या हो रहा है, दीवार से टच कर रहा है यानी कि टकरा रहा है। तो इस मेथड को हम लोग क्या बोलेंगे, इंपैक्ट मेथड बोलेंगे। वहीं पे आप लोग दूसरा ऑप्शन ये ले सकते हो कि आप लोग क्या करोगे, स्प्रे के माध्यम से आप लोग दीवार को क्या कर सकते हो, प्रिंट कर सकते हो। तो इसमें क्या होगा, जो स्प्रे है यानी कि प्रिंटिंग हेड है ये आपके दीवार से नहीं टकराएगा, दीवार कहने का असर है कागज से नहीं टकराएगा। तो इस मेथड को हम लोग क्या बोलेंगे, आपका नॉन इंपैक्ट प्रिंटर बोलेंगे। और इसमें आपके तीन प्रकार के आते हैं, तो इसमें आपका लेजर प्रिंटर आता है, उसके बाद आपका इंकजेट प्रिंटर आता है और क्या आता है आपका थर्मल प्रिंटर आता है। ठीक है, तो इसको मैंने कई बार बताया है कि जो लेजर प्रिंटर है इसमें हम लोग जो कार्टेज है उसमें हम लोग किसका उपयोग करते हैं, तो इसमें हम लोग सूखी स्याही, ठीक है, क्या यूज करते हैं, सूखी स्याही। और सूखी स्याही कहने का आशय है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, टोनर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, टोनर। ठीक है, वहीं पे इंकजेट प्रिंटर के बारे में बात करें तो इसमें हम लोग लिक्विड इंक का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं, लिक्विड इंक का। ठीक है, मतलब आपके गीली स्याही का इसमें हम लोग उपयोग करते हैं, किसमें, आपके इंकजेट प्रिंटर में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, टोनर हो जाएगा। ठीक है, तरल स्याही का उपयोग आपके इंकजेट में होता है, रंग द्रव्य का उपयोग भी आपके इंकजेट में होता है, और मोम का उपयोग आपके किसमें होता है, आपके थर्मल प्रिंटर में होता है। ठीक है, तो इतना आप लोगों को देखना है। लेजर प्रिंटर कागज पर सूखी स्याही या टोनर का उपयोग प्रिंटिंग के लिए करता है, जबकि इंकजेट प्रिंटर प्रिंटिंग के लिए तरल स्याही कार्टेज का उपयोग करता है। ये भी आप लोगों को बुक में मिल जाएगा। यहाँ पे स्पष्ट लिखा गया है कि यह प्रिंट करने के लिए photo conductive drum, laser beam, आयनित सूखी स्याही, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, टोनर कार्टेज बोलते हैं, ठीक है, का प्रयोग करता है।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर का कौन सा भाग सभी आंतरिक घटकों को जोड़ने और उन्हें एक दूसरे के साथ संचार करने के लिए जिम्मेदार है? ठीक है, इस जो क्वेश्चन है इसमें आपके ऑप्शन है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी कि सीपीयू, ग्राफिक्स कार्ड, ठीक है, उसके बाद मदरबोर्ड, उसके बाद पावर सप्लाई यूनिट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? मदरबोर्ड हो जाएगा। ठीक है, आप लोग देखे होंगे जो कंप्यूटर के घटक हैं उसमें मैंने बताया भी है, इस प्रकार का एक चौकोन डिब्बा आप लोगों को जो कंप्यूटर सिस्टम है उसमें आप लोगों को देखने को मिलता है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, तो ये प्लास्टिक या मेटल का बना होता है, इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कैबिनेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कैबिनेट बोलते हैं। और इस कैबिनेट के अंदर में आपको क्या मिल जाएगा, तो आप लोगों को पावर सप्लाई मिल जाएगा। उसके बाद एक प्रिंटेड सर्किट बोर्ड मिलेगा। ठीक है, क्या मिलेगा? प्रिंटेड सर्किट बोर्ड मिलेगा। और इस प्रिंटेड सर्किट बोर्ड में आपको बहुत सारे कंपोनेंट मिल जाएँगे। उसी में आपका क्या रहेगा, एक छोटा सा सीपीयू रहेगा, रैम रहेगा, रोम रहेंगे। ठीक है, तो ये सभी किसमें रहेंगे, आपके मदरबोर्ड में रहेंगे। और इसी के माध्यम से आपके इस मदरबोर्ड में आपका सीपीयू, रैम, ठीक है, रोम आपका, ये सब आपके बस के माध्यम से एक दूसरे से क्या रहते हैं, कनेक्ट रहते हैं। ठीक है, तो मदरबोर्ड क्या करता है, आपस में सभी आंतरिक कंपोनेंट को जोड़कर रखता है। तो वही है यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया है, सभी आंतरिक घटकों को जोड़ने और उन्हें एक दूसरे के साथ संचार करने की अनुमति के लिए कौन जिम्मेदार है, तो आपका मदरबोर्ड जिम्मेदार है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसको आप लोग सी पढ़ेंगे। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। मदरबोर्ड सभी आंतरिक घटकों को जोड़ने और उन्हें एक दूसरे के साथ संचार करने की अनुमति देने के लिए जिम्मेदार है। ठीक है, ये भी आपको बुक में मिल जाएगा। कम यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कंप्यूटर के सारे आंतरिक उपकरण मदरबोर्ड को मदरबोर्ड अपने अंदर जोड़ के रखता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग देखेंगे मुद्रण में, ठीक है, खाली स्थान मुद्रण में प्रत्येक अक्षर को स्याही लगे रिबन पर पिन या हथौड़े से कागज पर मुद्रित किया जाता है। कौन सी टेक्निक है इसको बताना है, इंपैक्ट प्रिंटर है कि नॉन इंपैक्ट प्रिंटर है कि ए और बी दोनों है कि इनमें से कोई नहीं है। तो इसमें क्या हो जाएगा आपका आंसर, इंपैक्ट प्रिंटर अभी मैंने बताया है, जिसमें जो आपका प्रिंटिंग हेड है कागज से यदि टकराता है, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, इंपैक्ट प्रिंटर बोलेंगे। और जिसमें नहीं टकराता उसको हम लोग क्या बोलेंगे, नॉन इंपैक्ट प्रिंटर बोलेंगे। तो इंपैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत कौन कौन से आते हैं, तो आप लोगों को मैंने कोड भी बताया है, डी डी, ठीक है। उसके बाद क्या लिखना है आपको, बी सी डी लिखना है। डी डी से क्या हो जाएगा, तो डी से होगा डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, फिर डी से क्या होगा आपका डेजी व्हील प्रिंटर, ठीक है। उसके बाद बी सी डी से क्या हो जाएगा, यहाँ से आपका बैंड हो जाएगा, और सी से क्या हो जाएगा आपका चैन हो जाएगा, और डी से क्या हो जाएगा आपका ड्रम प्रिंटर हो जाएगा। अब इन तीनों को मैंने अलग क्यों किया है और इन दोनों को अलग क्यों किया है, तो इसका भी रीजन है। जो प्रिंटर है कार्य क्षमता के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है, कौन कौन से, तो एक होता है आपका कैरेक्टर प्रिंटर, ठीक है, क्या होता है आपका कैरेक्टर प्रिंटर, दूसरा होता है आपका लाइन प्रिंटर और तीसरा होता है आपका पेज प्रिंटर। जो हमने प्रिंट करने की टेक्निक के आधार पर जितने भी प्रिंटर पढ़े, ठीक है, चाहे आपका डेजी व्हील हो, डॉट मैट्रिक्स हो, बैंड हो, चेन हो, ड्रम हो, ठीक है, और क्या हो जाएगा आपका लेजर हो जाएगा, इंकजेट हो जाएगा, थर्मल हो जाएगा। इनको अगर हम लोग कार्य क्षमता के आधार पर बांट दें तो इनके अलग अलग प्रकार के हमें प्रिंटर देखने को मिलेंगे। कैरेक्टर प्रिंटर, लाइन प्रिंटर और पेज प्रिंटर, तीन प्रकार से आपको मिलेंगे। ठीक है, कैरेक्टर प्रिंटर कहने का आशय है एक बार में क्या करेगा, एक कैरेक्टर को प्रिंट करेगा, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, कैरेक्टर प्रिंटर। लाइन प्रिंटर किसे बोलेंगे, एक बार में पूरे लाइन को प्रिंट करेगा उसे लाइन प्रिंटर। और पेज प्रिंटर किसे बोलेंगे, एक बार पूरे पेज को प्रिंट करेगा उसे हम लोग क्या बोलेंगे, पेज प्रिंटर बोलेंगे। तो पेज प्रिंटर केवल एक होता है, वो कौन सा होता है आपका लेजर प्रिंटर होता है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है। लाइन प्रिंटर में ये जो तीनों दिख रहे हैं ये तीनों आ जाएंगे, और कैरेक्टर प्रिंटर में जो बचे हुए हैं यहाँ से डेजी व्हील और डॉट मैट्रिक्स, और उधर वाले क्या बचे आपके इंकजेट प्रिंटर और क्या आपका थर्मल प्रिंटर। ठीक है, ये सब किसमें आ जाएंगे आपके कैरेक्टर प्रिंटर में आ जाएंगे। आपको ये भी ध्यान रखना है जो इंकजेट प्रिंटर है इसको कभी-कभी ऑप्शन के हिसाब से लाइन प्रिंटर की श्रेणी में ले लेता है। ठीक है, तो हालांकि इंकजेट प्रिंटर क्या है आपका कैरेक्टर प्रिंटर है, लेकिन आपके ऑप्शन के हिसाब से आपको इसको क्या मानना है, लाइन प्रिंटर मानना है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो यहाँ से इसको देख सकते हैं, ये भी आप लोगों को बुक में मिल जाएगा। इम्पैक्ट प्रिंटर क्या होते हैं, इम्पैक्ट अर्थात दबाव यानी कि टकराव। ऐसा प्रिंटर जो कागज पर रिबन व कैरेक्टर को हैमर, हैमर कहने का आशय हथौड़ा, ठीक है, से चोट करके छपाई करे उसे हम लोग क्या बोलेंगे, इम्पैक्ट प्रिंटर बोलेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का डेटा श्रेणी के भीतर एक विशिष्ट पंक्ति और स्तंभ प्रतिच्छेदन से मान वापस करने के लिए किस फंक्शन का उपयोग किया जाता है। तो इसमें आपके ऑप्शन है लुकअप, ठीक है, फिर उसके बाद आपका एच लुकअप, फिर उसके बाद भी लुकअप, फिर आपका इंडेक्स। ठीक है, लुकअप, एच लुकअप, उसके बाद आपका भी लुकअप, उसके बाद आपका इंडेक्स। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका इंडेक्स हो जाएगा। और इंडेक्स कहने का आशय एम एस एक्सेल में एक फंक्शन होता है, ठीक है, जैसे यहाँ पे मैं एक एग्जांपल के थ्रू आप लोगों को समझाने का प्रयास करता हूँ। जैसे यहाँ पे मैं क्या ले लेता हूँ, आपके एक्सेल में क्या होते हैं, रो और कॉलम होते हैं, ठीक है। यहाँ से मैं ले लिया ए, यहाँ से ले लिया बी, यहाँ सी ली और यहाँ से डी, ठीक है। अब इसमें कुछ कुछ डाटा दिए हुए हैं, ठीक है। जैसे मैं ले लेता हूँ वन टू, उसके बाद थ्री, यहाँ से मैं ले लेता हूँ मान लो चार सौ चालीस ले लिया, बीस ले लिया, तीस ले लिया, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ, 110। चलिए इसको समझने का प्रयास करते हैं। मान लीजिए क्या है आपका बहुत सारा डेटा एक्सेल के अंदर आपका पड़ा हुआ है, लेकिन आपको क्या करना है, ये जो टू वाले सेक्शन है और इसके सी कॉलम से आपको जो डेटा रेंज है उसी को आप लोगों को पता करना है, ठीक है। तो इसके लिए एक फंक्शन होता है आपका इंडेक्स फंक्शन, इसका उपयोग करते हैं। तो इसको जब आप लोग लागू करोगे, ठीक है, तो इसमें क्या होगा आपका, आप लोगों को सेपरेट जो आपका कॉलम है टू और इसमें जो आपके सी नंबर में कौन सा है आपका सत्तर, ठीक है, ये वैल्यू आप लोगों को रिटर्न के रूप में आप लोगों को मिल जाएगा। ये होता है आपका इंडेक्स फंक्शन। भी लुकअप भी इसी प्रकार से काम करता है, लेकिन भी लुकअप और इंडेक्स में क्या डिफरेंस है, तो भी लुकअप क्या है, ये आपके फर्स्ट कॉलम से ही स्टार्ट होता है। जैसे मान लीजिए मुझे क्या करना है, आपके सी कॉलम से क्या करना है, आपके मान लीजिए यहाँ पे बी की वैल्यू पता करनी है, तो इसमें मैं आपके अगर भी लुकअप का उपयोग करता हूं तो मैं इस साइड में नहीं आ सकता, मतलब लेफ्ट साइड में नहीं जा सकता। भी लुकअप सिर्फ आपके जो इस कॉलम को हमने सेलेक्ट किया है उसके राइट साइड वाले डेटा को ही क्या करेगा, आपका रिटर्न वैल्यू देगा। लेकिन इंडेक्स में ऐसा नहीं है। मान लीजिए आपको सेपरेट चाहिए, डी का वैल्यू चाहिए कौन से आपके रो से, तो आप मान लीजिए थ्री वाले रो से, तो डी की वैल्यू जो थ्री वाले रो में है ये कितनी आपकी 110 है, ठीक है। समझना थोड़ा यहाँ पे मुश्किल हो जाएगा क्योंकि ये आपको प्रैक्टिकली ज़्यादा समझ में आता। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इंडेक्स हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इंडेक्स आपके बी लुकअप के मुकाबले में क्या है, ज़्यादा आपका एडवांस है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम मुख्य रूप से एप्पल कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। तो इसका आंसर एक लाइन में आप लोगों को दिख जाएगा, मैक ओएस, ठीक है। बुक में भी आप लोगों को मिलेगा मैक ओएस। मैक ओएस कहने का आशय आपका 2001 से क्या है, एप्पल द्वारा विकसित एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। तो यहाँ से इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, मैक ओएस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावर पॉइंट में स्लाइड मास्टर प्रेजेंटेशन निर्माण में कौन सा अभिन्न भूमिका निभाता है। तो इसमें भी आप लोग अगर चारों ऑप्शन को पढ़ोगे आप लोगों को समझ में आ जाएगा। व्यक्तिगत स्लाइड ट्रांजिशन लागू करना, जटिल एनिमेशन डिजाइन करना, समग्र स्लाइड टेम्पलेट और शैली को परिभाषित करना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, समग्र स्लाइड टेम्पलेट और शैली को परिभाषित करना इसका आंसर हो जाएगा। उबंटू, फेडोरा, डेबियन निम्न में से किस पर आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन को पढ़ेंगे, Windows, Mac OS, Linux, Unix, ये सभी क्या है आपके, तो ये ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है जो उबंटू, फेडोरा और आपके Debian. Open source operating system कहने का आशय है इनका कोड मार्केट में फ्री में अवेलेबल है, इसका उपयोग आप लोग कर सकते हो, ठीक है। तो ये क्या कहलाएंगे आपके ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम। अब बात आती है कि ये किस पर आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ये आपके लिनक्स के उदाहरण है, ठीक है। ये सभी क्या है आपके लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। बुक में भी यहाँ पे आप लोगों को मिलेगा, यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा बुक में।
ऐसे ऑपरेटिंग सिस्टम जो लिनक्स कर्नल का प्रयोग करते हैं, उदाहरण के लिए आपका उबंटू, फेडोरा, डेबियन तीनों लिखाया हुआ है, ठीक है। ये क्या है आपके लिनक्स पर आधारित आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा क्षेत्र आमतौर पर दक्षता और उत्पादकता बढ़ाने के लिए कंप्यूटर नियंत्रित रोबोट का प्रयोग करता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, उत्पादन, ठीक है। मतलब ये जो चारों ऑप्शन दिए हैं उसके हिसाब से आपका क्या होना चाहिए? उत्पादन होना चाहिए। और इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option number B. Next question, किस कंपनी द्वारा कॉम्पैक्ट डिस्क यानी कि सीडी स्टोरेज डिवाइस या तकनीक को विकसित किया गया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सोनी, ठीक है। भले ये आप लोगों को बुक में ना मिले या किसी क्लास में ना मिले या ना बताया गया हो, फिर भी अगर आपके जो ऑप्शन है उसके हिसाब से आप लोगों को पता चल जाएगा, ठीक है। आईबीएम ये तो आपका हार्डवेयर बनाने बनाती है, लेकिन सीडी डीवीडी नहीं बनाती। माइक्रोसॉफ्ट आपका ये भी नहीं होगा, एप्पल ये तो बिल्कुल नहीं होगा। सीडी बनाने काम कौन करती है आपका, या विकसित करने काम कौन करती है? सोनी, ठीक है। तो देखिए जो सीडी का जो आविष्कार है ये कब हुआ है? आपके अगस्त उन्नीस सौ बयासी में हुआ है। तो इसमें दो कंपनी शामिल है, फिलिप्स और सोनी, दोनों शामिल है, लेकिन ऑप्शन में आपका क्या दिया है? केवल सोनी दिया है। और इसको रिलीज कब किया जाता है? तो अक्टूबर उन्नीस सौ बयासी में, कहाँ से? आपके जापान से, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सोनी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे देखेंगे और नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, अल्टा विस्टा का नाम किससे प्रेरित होकर रखा गया है? इस प्रकार के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, इसलिए आपको कंप्यूटर को एकदम लाइटली नहीं लेना है, अच्छे से आप लोगों को पढ़ना है। यह क्या है आपका? एक इटावली वाक्यांश है जिसका अर्थ क्या है आपका? उच्च दृश्य है, ठीक है। अल्टा विस्टा नाम से आप लोगों को थोड़ा सा आभास हो जाएगा आंसर का, तो इसका जो आंसर होना चाहिए ये क्या होगा आपका? एक इटावली वाक्यांश है जिसका अर्थ क्या होता है? अल्टा कहने का अर्थ है उच्च होता है, विस्टा कहने का अर्थ क्या होता है? दृश्य होता है, ठीक है। तो इसके हिसाब से आपका आंसर क्या होना चाहिए? ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए, ठीक है। तो ये थे आपके कंप्यूटर से पूछे गए क्वेश्चन, और इसका जो लेवल था ये आपका मैं पहले ही बता चुका हूँ कि मिड लेवल का क्वेश्चन है। आपके हॉस्टल वार्डन में इससे भी आप लोगों को एडवांस लेवल का क्वेश्चन मिल जाएगा, ठीक है। तो उसकी तैयारी करने के लिए आप लोग हमारे ऑनलाइन कोर्स परचेस कर सकते हैं, ऐप में आप लोगों को मिल जाएगा। ऐप का नाम है आपका कंपटीशन एकेडमी डिजिटल क्लासेस। ये आपका लिंक नीचे, इसका लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, चाहे तो आप लोग प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।